हम दो कौड़ी की टॉक्सिक relationship में ओवर स्टे कर रहे हैं। मैं अगर लौंडा हूँ, अब उसको स्टे करने में मैं बहादुरी समझता हूँ। सेकंड पॉइंट ये आ गया। सिंपल सी बात है मेरे भाई, तीन लेयर समझो। पहले तुम एक relationship में आए, तुम्हारे को एक सिंपल जागरूकता होनी चाहिए दिमाग में कि there is a thing called red flags. यानी कि भाई अगर मैं relationship में आ भी गया हूँ and let's just say relationship में आते, आते वक्त मैंने इतनी ज्यादा कोई पढ़ाई नहीं करी इस relationship की, I did not really inspect कि क्या सिलेबस है, क्या करिकुलम है, क्या भेंचो relationship, what does it constitute. हम आ गए relationship में क्योंकि हम बह रहे थे गंगा में, हम बड़े इमोशन से खुश थे, हम नाच रहे थे, घूम रहे थे, खेल रहे थे और एकदम मटर गश्ती में हम प्यार ही प्यार में लोला लोला हो रहा था हमारे दिमाग में। हम आ गए relationship में, relationship के अंदर आ गए भेंचोद। तुम पहले क्या होता है relationship की शुरुआत क्या हुई, नींव हुई ना। इफ द नींव इज, तुम जहां देख रहे हो कि भाई मैं इतना ज्यादा एफर्ट पुट कर रहा हूं क्योंकि मीम कह रहा है और इतने ज्यादा कर, सात, सात लाख लोगों ने भोसड़ी के लाइक कर रखा है, तो अज्यूमिंग पांच लाख लोगों ने बहनचोद ऐसी तरह के relationship में रहे हैं, which is a very big giant ginormous number. जब नींव रखते टाइम तुम्हें दिख रहा था कि देखो भैया इस relationship में मैं ही एफर्ट पुट करता रहता हूं, और ये बात समझो, यहां पे थोड़ा सा बकरचोदी से हम बाहर आते हैं और ये बात एक जेन्युइन में तुमसे कहना चाहता हूं, रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट कि तुम relationship में रहे हो या नहीं रहे हो, इस बात को गहराई से सुनो। तुम्हारी well being, तुम्हारी mental health और थोड़ी सी dignity की बात है, जेन्युइनली तुम्हारी dignity की बात है मेरे भाई या मेरी बहन भी अगर तुम सुन रहे हो, क्योंकि लड़कियां भी ऐसी दो कौड़ी की relationship में कई, कई होती हैं जो बैठती हैं बैठ के। अब सुनो इसका मतलब क्या है। जब नींव रची जा रही है स्टार्टिंग के तीन हफ्ते या स्टार्टिंग के छह हफ्तों में तुम्हें एक पैटर्न दिखना स्टार्ट हो गया है कि भाई मैं बहुत ज्यादा लेवल पे एफर्ट मार रहा हूं और सामने वाले का एफर्ट काइंड ऑफ मीक है, स्ट्रांग नहीं है, वीक एफर्ट है, और तुमने उसको कम्युनिकेट भी किया, तुम इस इंसान के साथ बैठे हो, तुमने कम्युनिकेट किया, तुम कई बार कह चुके हो यार तुम करते नहीं हो, तुम पैसिव अग्रेसिवली कहते हो, तुम टॉन्ट करते हो, मैंने truth is spoken in jest, क्योंकि तुम्हारी गांड फटती कहीं ये रूठ ना जाए इंसान, तो तुम मजाक में कहते हो हाँ ये लेकिन तुम्हें तो मुझसे है ही नहीं ऐसा लगा, लेकिन तुम तो एफर्ट पुट करती नहीं हो, हा, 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 हा। मे बी तुम इस तरह से कह रहे हो, व्यक्त करते हो, और तुम देखते हो सामने वाले को इवन तो तुम कम्युनिकेट कर रहे हो, हो सकता है वो उसको इरिटेटिंग लगता हो, तो तुम कहना बंद कर चुके हो। अब मेरी बात समझो, यहां पे क्या हो रहा है, अंदर ही अंदर तुम भोसड़ी के बेचैन रहते हो, परेशान रहते हो, तुम, तुम नीचा फील करते हो, तुम्हें दर्द होता है और सामने वाले को झांट फर्क नहीं पड़ता, और कभी-कभी उनका मूड होता है तो वो प्यार प्यार कर लेते हैं, कभी-कभी उनके कन्वीनियंस के हिसाब से होता है, तुम्हें दिख रहा है बहन का लौड़ा ये इंसान टाइम निकाल सकता है मेरे लिए, बट इसने नहीं निकाला। सो मेनी थिंग्स, एफर्ट यही तो हुआ ना कि तुम्हें दिख रहा है बहन शाम को पांच बजे सात बजे इसके पास टाइम था मिलने का, मैं मर रहा हूं इससे मिलने के लिए या बात करने के लिए, और ये भोसड़ी वाला नहीं निकाल रहा टाइम। और मैं आपसे जेंडर न्यूट्रल गाली बक रहा हूं, दोनों को बक रहा हूं मैं, टेंशन ना लो। तो तुम्हारे पास दो कौड़ी का पार्टनर होता है, मैं एक सिंपल सी बात समझो, उसको कहते हैं रेड फ्लैग। सुनो उसको बड़े ध्यान से, अगर यहां तक सुन रहे हो इस वीडियो में, इसलिए मैं जल्दी जल्दी सारे बातें बोल रहा हूं। इसको कहते हैं रेड फ्लैग। और ऐसी relationship में कोई बदलाव नहीं आने वाला। तुम किस परसेंटेज पे या पॉसिबिलिटी पे खेल रहे हो कि बदलाव आएगा एक दिन, मैं और करूंगा, मैं और करूंगा, तुम स्टार्टिंग में ही बहुत कर रहे हो। स्टार्टिंग में relationship में उनमें रहना जहां पे लेट्स जैसे कोई इंसान अननोइंगली इस तरह का बिहेवियर प्रेजेंट करता है, डिस्प्ले करता है और आप उसको एड्रेस करते हो। आप कहते हो देखो भाई ये एक सिंपल सी चीज है जिसको मैं communication के थ्रू सॉल्व करना चाहता हूं। मैं relationship ऐसी पसंद करता हूं जहां पे जितना वैल्यू मैं कर रहा हूं तुमको उतना वैल्यू तुम भी करो। अगर मैं एफर्ट पुट कर रहा हूं तो उतना क्लोज टू समथिंग एफर्ट मैं भी चाहूंगा तुम भी दिखे। अगर मैं एफर्ट पुट करता हूं तो मैं ये चाहूंगा तुम भी इनिशिएटिव लो। ये सारी चीजें हैं जो कि मुझे विश्वास दिलाएंगी कि ये relationship प्रॉस्परस है, ये relationship कहीं जाएगी। मैं चूतिया महसूस ना करूं, मैं टंगा हुआ, I am not the person जो कि स्टक है, I am the person who is making all the effort. और अगर मैं एफर्ट पुट ना करूं तो relationship खत्म हो जाएगी। ये अगर फीलिंग्स तुम्हारे अंदर आ रही है, बहुत ख-, खतरनाक बेहतर बढ़िया चीज तुम्हारी मानसिक संतुलन के लिए है कि अपने दिमाग में याद करो मैं ऐसी चीज कभी अलाउ नहीं करूंगा, ऐसी relationship में नहीं आऊंगा, मुझे relationship नहीं चाहिए, मुझे एक भोसड़ी के दो सेकंड के प्यार की उसके बाद पंद्रह घंटे के इग्नोर, इग्नोर किए जाने की relationship नहीं चाहिए। दो घंटा और पंद्रह घंटे को प्रिसाइसली मत लो, एग्जाम्पल की तरह मैं बता रहा हूं। कहने का मतलब मेरा यही है कि मेरे को भाई एक इंसान ने कुछ टाइम के लिए अटेंशन दे दी, फिर वो अपना निकल लेते हैं, तुम्हें कुछ विश्वास नहीं होता इस चक्कर में तुम्हारे पर ट्रस्ट इश्यूज डेवलप हो रहे हैं, क्योंकि भाई जब इंसान एफर्ट नहीं डाल रहा, उतने ही लेवल का एक्साइटमेंट शो नहीं कर रहा, तो तुम कैसे फील करोगे इंसान एक्साइटेडली या एक्साइटिंग फील करता है मुझको लेके, to meet me, to talk to me. मतलब भाई इंसान का भी दिल बेचैन है मुझसे मिलने में, मेरे से टाइम, मेरे साथ टाइम स्पेंड करने में, वो लंड नहीं होगा। अब दूसरी चीज क्या होती है, secondary, instead of fucking confronting your own relationship, instead of maybe thinking with yourself, अपने साथ बैठ के सोच के भैया कि मैं कर क्या रहा हूं अपने जीवन में, मुझे चाहिए क्या, the standard I want to fucking meet in a relationship, या फिर मेरे स्टैंडर्ड्स या relationship के उनको सेट करके इधर से कंपेयर करके देखना है कि भाई ये हो रहा है कि नहीं हो रहा, जो मैं आइडियली चाहूंगा, बेसलाइन चाहूंगा। मैं नहीं कह रहा भाई ड्रीमी पैराडाइज टाइप relationship हो, अरे भाई बेसलाइन तो सेट करोगे, मिनिमम इतना तो मैं चाहता हूं जितना मैं पुट कर रहा हूं उतना सामने वाला भी पुट करे, ताकि मैं बैठ के दिन भर घोंचू की तरह सोचता ना रहूं, मायूस ना हूं। ये बेसलाइन होनी चाहिए। अगर बेसलाइन मीट नहीं हो रही तो ये relationship का स्टैंडर्ड मीट नहीं कर रहा, यानी कि टट्टी relationship में हूं मैं, यानी कि इस relationship में मैं सिर्फ चोट खाऊंगा, द लाइकलीहुड, द पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। सिंपल ये स्टैटिस्टिकल मेजरमेंट है कि द लाइकलीहुड कि तुम्हारी गांड फटेगी इस relationship में वो बहुत ज्यादा हाई हो जाता है भाई। अपनी गांड फटवाने से बेटर है निकल लो। तीसरा यहां पे जो स्टेप है जिसमें तुम्हें आना ही नहीं चाहिए, इन्वॉल्वमेंट होना नहीं चाहिए इस रोमांटिसाइजेशन ऑफ फकिंग लोनलीनेस, विक्टिमहुड, लौड़ा लहसुन, मैं इतना एफर्ट डाल रहा हूं उसने डाला ही नहीं, मां चुदाए। ये है आंसर। सेकंड में सॉल्व, तुम नहीं डाल रहे हो, मां चुदाओ, खत्म बात। मैं बुंड मराऊ नहीं हूं, कोई उठाई हुई खीर नहीं हूं मैं बहुत सड़ी के तुम्हारे साथ relationship में आया हूं, लड़की हो चाहे लड़का हो जो भी हो, इतना अपने आप के अंदर चाहे फील भी ना करो, ड्रामा में ही ला पाओ तो लाओ। ये, ये इफेक्ट जरूरी है क्योंकि लेट्स से इवन तो तुम्हारी सेल्फ एस्टीम बहुत कम है और तुम अपने आप को लेट्स से रैशनलाइज करना चाहते हो कि यार कम में भी कुछ है, कम में भी मैं सह लूंगा, ठीक है, ये एक इंटरनल कॉन्वर्सेशन हो गई, इसको कम्युनिकेट करने की जरूरत नहीं है। एक्शंस के थ्रू भी कम्युनिकेट तुम्हें क्या करना है, जो मैं कह रहा हूं वो, चाहे डर लग रहा हो, चाहे मन ना कर रहा हो, तुम्हारी गांड फट गई हो, लेकिन भाई तुम कुछ ले जाओगे इस relationship में। कोई जिंदगी में लॉन्ग टर्म में ये सह ही नहीं सकता, चाहे तुम्हारे अंदर कितनी कैपेसिटी हो कि मेरे पे कोई भी कुचल ले, मैं, मैं सह लूंगा। जे तुम कहोगे मैं एंड्योर कर लूंगा, दैट डज नॉट मीन कि तुम जिंदगी भर प्रताड़ना, परसिक्यूशन ऑफ एंड्योरेंस में डिफरेंस है। ये relationship में तुम खुश नहीं रहोगे और हो सकता है इंसान तुम्हें छोड़ के चला जाए एक दिन, क्योंकि एक्साइटेड नहीं है तुम्हारे साथ रहने के लिए भाई, और वो शुरुआत से तुम्हें दिखा रहा था भोसड़ी के सारे साइंस। तो यहां तुम परसिक्यूट हो रहे हो, एक इमोशनल परसिक्यूशन है ये। दिस इज नॉट मेरे को एंड्योर करना है। एंड्योर में भी हार्ड चीजें हैं तुम्हारी लाइफ में, कंडीशंस हार्ड हैं, तुम गरीब घर से आते हो, लेट्स से तुम एक जॉब में हो जहां पे कंडीशंस हार्ड हैं, तुम्हारा बॉस थोड़ा भोसड़ी का तुम्हारे साथ कंपैटिबल नहीं है, उसकी communication स्टाइल बहुत झांटू सा है, बहुत सारी चीजें हो गई जहां पे तुम्हारा होता है हाँ मुझे यहां एंड्योर करना है, वो अलग चीज हो गई। तो एंड्योरेंस जितना अंदर कैपेसिटी है मे बी उसको एम्प्लॉय करो उन जगहों पे जहां पे लेट्स से कि भाई इंपॉर्टेंट नीड बनती है एंड्योर करना, क्योंकि ये पूरी लॉन्ग टर्म चीज नहीं है, जिंदगी भर के लिए नहीं है। यहां पे मुझे दो साल एंड्योर करके मैं निकल जाऊंगा, एक साल का एक्सपीरियंस करता हूं, उसके बाद कंपनी चेंज कर लूंगा। इधर से जब जो भी चीज है, कोई झटुआ है, लेट्स से कोई रिश्तेदार है, तीन घंटा इसके साथ बैठना है, एंड्योर कर लूंगा मैं। तो तुम एक कैपेसिटी बता रहे हो, टॉलरेंस बना रहे हो उस चीज में। तुम टॉलरेंस में relationship में लाइफ टाइम टॉलरेंस नहीं बना रहे हो, तुम लाइफ टाइम बना रहे हो अपनी self esteem, negativity, loneliness, depression, anxiety. तुम एक बहुत छोटी जिंदगी की प्रिपरेशन कर रहे हो जहां पे तुम मर जाओगे बहुत जल्दी। जहां पे शुरुआत में खुशी जब कम थी तो एक बात बताओ, उस खुशी को कम को आप डेली काउंट करते चले जाओ। एक दिन में मैं खुशी कम महसूस हुई इस इंसान के साथ, तीस दिन में लेट्स से मैं सत्रह दिन दुखी महसूस करता हूं, तेरह दिन थोड़ा ठीक ठाक रहता हूं। अब तीस को कर लो तीन सौ, तीन सौ को कर लो छह सौ। अब परसेंटेज देखो यार, द नंबर ऑफ डेज जहां पे तुम सैड हो, do you not think that will have an impact तुम्हारी बेसिक फिजियोलॉजी में? तुम्हारे हार्ट, तुम्हारी हाइपरटेंशन हो जाए, तुम्हें हाई ब्लड प्रेशर हो जाए, तुम stress में रहते हो, परेशान रहते हो। और एक बात बताओ, हम बात कर रहे हैं लेट्स से मैं दुखी होता हूं, दुखी की भी अब देखो कि बेसलाइन है, एक प्लेटूड स्टेट है, यानी कि जिस दिन मैं दुखी होता हूं तो मैं कहूंगा अगर हमें सिंपल आउट ऑफ टेन दुखी को मैं करता काउंट, तो मैं कहूंगा यार मैं पांच पे दुखी हूं, फाइव आउट ऑफ टेन मैं फील कर रहा हूं लेवल। बट मे बी कुछ दिन दुखी का लेवल साला नौ है, कुछ दिन साला किसी ने फोन उठाया, मेरा मूड के धज्जियां उड़ी हुई हैं बहनचोद। तो ऐसे भी सोचो ना, तो उस जिस दिन तुम्हारे मूड के धज्जियां उड़ी हुई है उस दिन तुम्हारी फिजियोलॉजिकल स्टेट अच्छा फील नहीं कर रही, उसके कचूमर हुआ हुआ है, वो इंपैक्ट कर रहा है तुम्हारी स्लीप को। तो तुम्हारी स्लीप क्योंकि चुदी हुई है, क्योंकि तुम रात में दुखी हो रहे हो, रात में तुम सोच रहे हो ये वो क्या कर रहा है, मेरे से फोन में बात क्यों नहीं कर रहा, तुम उसको सॉल्व करना चाहते हो, तो तुम्हारी स्लीप माँ चुदी। तुम एक चीज समझ रहे हो क्या छोटी सी चीज एक स्नो बॉल इफेक्ट क्रिएट करती है, एंड वो कितने सारे एरियाज में अफेक्ट करती है तुम्हारी जिंदगी के। तुम्हारी स्लीप चुदी, तुम्हारा मूड चुदा हुआ है, मूड से क्या चीज चुदी तुम्हारी इनिशिएटिव टेकिंग टेंडेंसीज, यानी कि तुम हो सकता है पॉजिटिवली जब तुम एक्साइटेड होते हो चीजों के, तुम चीजों में इनिशिएटिव लेना चाहते हो, तुम और चीजें करना चाहते हो, तुम्हारा प्रो सोशल बिहेवियर होता है, यानी कि हो सकता है ऑफिस में तुम अच्छा काम करना चाहो, हो सकता है ऑफिस में तुम्हें कोई असाइनमेंट हो, तुम जान-, जानबूझ के पार्टिसिपेट करना चाहो, हो सकता है तुम्हारे दिमाग में क्रेजी आइडियाज आए कि यार मैं ये क्यों नहीं करता वो क्यों नहीं करता, तुम्हारे को वो सारी चीजें जो हो सकता है ऑफिस में तुम्हारी इनकम जनरेटिंग कैपेसिटी को इंक्रीज करें, प्लस तुम्हारे को प्रो सोशल बनाएं। तुम जब इनिशिएटिव ले रहे हो, तुम एक्साइटेड हो, तुम लोगों से बात करो, तुम इंटरेक्ट ज्यादा करो, तो तुम्हारी शायद लोगों से पॉजिटिव एक इफेक्ट क्रिएट कर रहे हो अपने बारे में। They think positively of you. हो सकता है उसकी वजह से और relationship जनरेट हो। वहीं तुम बात कर लो, तुम्हारा मूड चूता हुआ है, ये सारी चीजें तुम काइंड ऑफ पार्टिसिपेट नहीं करने वाले हो, तुम थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टेड रहते हो, तुम अपने फोन पे रहते हो, तुम इनिशिएटिव नहीं ले रहे हो, तुम लोगों से ज्यादा बात नहीं करते हो, तुम एक ककून अपने आप को रखते चले जा रहे हो। अब ये सब चीजें देखो छोटी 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 कितने ज्यादा स्पाइरल करती चली जाती है to so many problems in so many fucking areas. क्यों? क्योंकि तुम सुबह सो के उठे तुम्हारा मूड चुदा हुआ था, तुम सुबह सो के उठे क्यों? क्योंकि तुम रात में भोसड़ी के तुम्हें ढंग की नींद नहीं ली है, इसलिए तुम्हारे मूड के पर खच्चे उड़े हुए हैं। खाना ढंग से नहीं खा रहे हो, एक्सरसाइज भूल जाओ, लौड़ा लहसुन, तुम, तुम समझ नहीं सकते यार, तुम्हारे करियर की चुदी हुई है। अब एक बात बताओ, ये सारी चीजें जब करते चले जाओगे खराब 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 खराब, और खराब चीजों की वजह से कॉन्सिक्वेंशियली और खराब चीजें होंगी, तो तीन खराब चीजें over the period of let's say six years या थ्री इयर्स सोलह खराब चीजें कर चुकी होती हैं, जो में से तीन या चार बहुत बड़ी खराब चीजें होंगी। अब उनका नेट इफेक्ट देखो ना क्या है भाई। तुम depression में होगे या वेरी क्लोज टू depression में होगे अपनी जिंदगी को लेके, क्योंकि तुम्हारे सेल्फ एस्टीम के पर छोड़ चुके हैं, अचीवमेंट में जो भी तुमने प्लान कर रखा था वो सब चीजों के मां छूट गई है। तुम अपने बारे में जितने भी ड्रीम्स रखते थे, जो भी एस्पिरेशंस थी कि मैं कैसा बीइंग हूं, टीचर क्या बोलती थी भोसड़ी के, बेटा तू बहुत कुछ कर सकता है अपनी जिंदगी में, तेरे अंदर बहुत कैपेसिटी है, तो ये चीज में कितना बढ़िया करता है। मां आपने जो भी चीजें एस्पायर करनी थी मुझको लेके कि बेटा तू एक दिन ये करेगा वो करेगा, कुछ भी ले ले यार, वो टीचर वो ट्यूशन वाला, तुमने खुद नोटिस किया किसी क्लासरूम में क्या तुम कितना बढ़िया लेवल पर परफॉर्म करते थे, तुम याद करते हो उस इंसान को, फिर भोसड़ी के तुम सोचते हो मैं क्या हो गया उस इंसान को, ये हुआ जो मैं बातें कर रहा हूं। छोटे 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 लोगों को लगता है बहन जो सहना, ये अननीडेड अननेसेसरी भोसड़ी का जो सहना होता है, ये किसी तरह से जस्टिफाइड है, जस्टिफाइड नहीं है। ये इतने सारे खतरनाक तुम्हारे स्कैटर्ड वे में बहुत सारे एरियाज की लाइफ में मां चोद देगा तुम्हारी, तुम्हारी तुम लोनली हो जाओगे at the end of the day, क्योंकि तुम भोसड़ी के खुद दुखी रहते हो। तुम्हारे करियर अपॉर्चुनिटीज, क्रिएटिविटी, लर्निंग सबकी गांड फट जाएगी, क्योंकि तुम्हारा दिमाग कहीं और ही लगा हुआ है और प्लस तुम्हारी मूड नीचे है, तुम एक्साइटेड फील नहीं कर रहे चीजों के बारे में, तुम्हारी स्लीप की छुट्टी रहेगी क्योंकि तुम्हारा दिन का सोने का डिसाइडेड ही नहीं है तुम्हारे पार्टनर के साथ, कोऑर्डिनेशन ही नहीं है कोई, तो भोसड़ी का वो डिसरप्टेड पैटर्न है। भाई मैं ऑन एंड ऑन जा सकता हूं। बहक के लोड़ो, simping को ग्लोरीफाई करना बंद करो। इंस्टाग्राम पे कहीं पे भी कोई भी तुम्हें कैसा कंटेंट दिखे ओटीटी पे भैंचो पहले चीज मुझको भेजो ताकि मैं उस वीडियो कंटेंट को दिखा के गांड मार पाऊं उसकी, जैसे इस वीडियो में मारी। और ये बहुत जरूरी है क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को मैं, मैं समझ सकता हूं, हो सकता है तुम लोगों की भाई मैं नहीं कर रहा ब्रो, मुझे ये कंटेंट ही देखना, इट्स ओके ब्रो, बट अगर तेरे अंदर पांच क्षण भी, पांच परसेंट भी एम्पैथी है उस बच्चे के साथ जो तू था जब तू ये महसूस कर रहा था, तो तू ये कहेगा भाई ऐसा और बना कंटेंट, क्योंकि ऐसे बहुत सारे हैं, मैं तो निकल गया इस चीज से। सिमिलरली टू लड़की, मैं तो निकल गई इस भोसड़ी के ब्लाइंड स्टूपिड रोमांटिसाइजेशन से, जिसका एक्चुअल में फिजियोलॉजिकल, motivational, mental health, इन सारे पर्सपेक्टिव से देखो तुम अपनी मोर्टेलिटी कम कर रहे हो भाई, तुम अपनी जिंदगी छोटी कर रहे हो, उन सब चीजों में तुम्हारी चुदी हुई है। फिर एक फ्रस्ट्रेटेड गांडू हो जाओगे जो कमेंट सेक्शन में दूसरों को बस गाली बकता रहता है, नेगेटिव रहता है और पूरे दिन बैठ के बस स्क्रॉल करता रहता है, रात को सोता भी तो ऐसे दर्द के साथ सोता है, बहन अपनी जिंदगी को धिक्कारता है। ऐसी जिंदगी का क्या फायदा मेरे भाई।
और या फिर मेरी बहन। तो भाई जितना कंटेंट से टट्टी है मेरे को Instagram पे भेजो, रील्स मिल रहा है, लिंक्स मिल रहे हैं, भेजो भोसड़ी के, मैं करूंगा रिएक्शन। बहुत जरूरी है क्योंकि देखो जितने लेवल पे शिट जनरेट करी जा रही है उतने लेवल पे कम से कम कोशिश तो होनी चाहिए ना शिट के मुंह पे दो तमाचे मारने का। भाई मैं हार जाऊंगा इस वॉर में, मैं इतना जानता हूं, लेकिन अगर एक लाख हैं, एक लाख में तीस या तीन सौ या तीन हजार बचा ले गया, तीन हजार तो बचा ले गया ना मैं, ठीक है, मेरे को तीन हजार क्या दस हजार बचाने हैं बस, नब्बे हजार होता है चुदेंगे भाई, क्योंकि ये बैटल इतनी बुरी तरह से वाइड स्प्रेड है। इस सात लाख लोगों ने भोसड़ी के लाइक किया, यानी कि व्यूज देखो कितने हैं, सात लाख लोगों ने लाइक किया, मतलब कितने लोगों ने रिलेटेबिलिटी पाई, यानी कितने सादा सात लाख और ऑलमोस्ट लोग थे जिन्होंने कहा डायरेक्टली मैं इस पे लाइक करूंगा, हार्ट करूंगा, क्योंकि मैं <laughs> I have been through this shit and the romanticization of it is like oh मैंने ऐसा किया है, मैंने भी जिंदगी में कभी ऐसा नहीं किया बाय द वे। मैं पैंतीस चौंतीस साल का हूं, तुम्हें लगता नहीं है मेरी शक्ल लेके लौड़ी relationship में नहीं रहूंगा मैं? मैंने अलाउ ही नहीं करने दिया क्योंकि मैं घुसूंगा, ठीक है लौड़े लोग मिले लाइफ में एक से एक, लेकिन भाई मैं चुदूंगा नहीं। ये कभी मत सोच लेना भोसड़ी के कि मैं गलत जगह पे, आई may I am a person like you, there is complete full possibility कि भाई मैं लैंड माइंस गोबर में भी कदम रखूंगा जैसे हर इंसान रखता है, होगा। लेकिन भाई उस स्टेप लेने के बाद मैं ये होता है कि भाई मैं यहां पे अब जिंदगी नहीं बसा लूंगा अपनी, क्योंकि एट द एंड वो गोबर है। और मैं गोबर से सिंपल सी बात कहूंगा कि ये मिस्टेक थी या फिर तुम इसको करेक्ट करने वाले हो, ये मतलब मैंने गलती से कदम रख दिया है और ये एक्चुअली रियलिटी नहीं है, या फिर मैंने सही जगह कदम रखा और ये रियलिटी है, इसका मतलब कि मेरे को भैया निकल लेना है, पैर उठा के निकल लो कहीं और। As simple as that.